क्या आपका बच्चा पढ़ाई में मन नहीं लगा रहा? क्या आपको बहुत जादा टेंशन है बच्चे के केरियर से रेलेटेड, स्किल से रेलेटेड, उसके वीजन, उसकी ट्रेनिंग, हर चीज से रेलेटेड? नमश्कार, मैं हूँ चारिया पंकित गोईल, और आज मैं बात करने वाला हूँ, हर एक आस्पेक्ट जिसके अंदर आपका बच्चा कितना खुश रह सकता है, एंथुजियास्टिक नहीं रह सकता, इसकी बारे में आपको क्या उपाए करने है, उसकी पढ़ाई के लिए आपको क्या उपाए करने है, उसकी साख संगत के लिए आपको क्या उपाए करने है, ताकि हमेशा उसकी संगत अच्छी रहे, और कैसे वो डिप्रेशन से बाहर रहे, आज कल बहुत ज़्यादा ये टेंशन है, कि बच्चे डिप्रेशन में रहते हैं, ज़्यादार माबाब एक ही बात पर फोकस करते हैं, कि उनका जो बच्चा है वो पढ़ाई अच्छी करें, लेकिन उम्र के साथ छात में, अधिकतर माबाब को एटेंशन होती है, कि लोड्स के खारण, अलग-अलग तरीके के मेंटल प्रेशर के कारण, बच्चे को बहुत बड़ी समस्या होती है, डिप्रेशन की, उसके बाद में क्या होता है, उसकी संगती गलत है, अगर जिसकी भी संगती गलत हो जाती है, उसका सुभाविक है, जो फ्यूचर है, वो खराब होगा, और हर माबापको इसके उपर टेंशन होती है, उसका करियर, वो खुद से सेट कर पाए, खुद से वो करियर सेट कर पाए, जो उसकी स्किल्ज हैं, वो खुद, जो आप चाहते हो वो नहीं, बच्चे के अंदर से निकल कर आए, कि मेरी skill set ये होनी चाहिए वो खुद training ले खुद उसका vision बहुत अच्छा हो और साथ ही साथ में वो goal setting भी करनी जान सके इन सब भी बातों के बारे में इस पूरी वीडियो में detail में बात करने वाला हूँ अच्छे समझना अगर आप responsible parents हो तो आपको इस सारी बातें समझ में भी आएंगी छोटे-छोटे से उपाएं हैं कोई खर्चे वाले उपाएं नहीं हलके से और last में आपको क्या रामबान मिलेगा कि overall बच्चों को पढ़ाई में भी और जिंदगी में भी खुश कैसे बनाया जाए सारी चीज़ें डिटेल में बात करने वाले हैं अराम से समझने की कोशिश करना सबसे पहले में directions की बात करूँगा उसके बाद में बात करूँगा बच्चों के behavior की उसके बारे में उनकी खेल कुदगी हर चीज़ की ताकि आपके बच्चे के अंदर आतम विश्वाश आतम बल बन पाए और सबसे important बात करूँगा माबाप की क्योंकि अगर माबाप का दिमाग और माबाप का vision ही गलत हो जाता है तो उसका direct load, direct जो pressure है वो बच्चे के उपर पढ़ने लगता है इन सभी बातों में बात करेंगे ताकि आपका बच्चा बहुत ही अच्छे तरीके से जिंदगी को काम्याब बना सके सबसे पहली बात में बात करता हूँ एक बच्चे के लिए पढ़ाई से related दिशा होती कौन सी है बच्चे की पढ़ाई से related दिशा है उस दिशा का नाम होता है West South West WSW ये दिशा पाई कहां जाती है इस बात को ध्यान से गोर करना कहां पाई जाती है दिशा अगर ये आपका घर है और ये North है इस बार मैं थोड़ा सा अलग example लेता हूँ हर बार मैं North इस तरफ दिखाता हूँ मैं आज इदर दिखा रहा हूँ North ये आपका West हो गया तो हलका सा साड़े ग्यारा डिगरी छोड़ दीजिए इस West से एक्जेक्ली आपका कमपास निकल जाएगा उसके बाद जो साड़े 22 डिगरी का ये दिशा बनती है जिसको लोग South West समझ लेते है एक्चुल में वो West South West होती है इसका सबसे जादा बड़ा प्रभाव है आपके बच्चे की Overall Education पे मैं सिर्फ इस बारे में बात नहीं कर रहा कि वो पढ़ाई में कितने नंबर लेके आएगा मैं बात कर रहा हूँ हूँ Overall Education पे, Overall Learning पे जातर बच्चों की Learning के उपर बहुत जादा काम होता ही नहीं है और यही दिशा है जो उसको Education प्रोवाइड कराने वाली है हमें इस दिशा के अंदर क्या नहीं चाहिए सबसे पहले हम क्या बात करेंगे क्या नहीं चाहिए Notes जरूर बना कर चलना मैं हर बार पिछली कुछ वीडियो में आप सभी लोगों को ये बात बोल रहा हूं सिर्फ सीरियस जो स्टूरेंट्स है वास्तू के वही इस वीडियो उसको देखिए Notes बनाते हो चलना क्या नहीं होना चाहिए West-South-West के अंदर Green Color नहीं होना चाहिए उसके बाद क्या नहीं होना चाहिए Red Color नहीं होना चाहिए कुछ लोग मुझे बोलते हैं कि आप Hindi में बोलो और मैं कई बार ये कमेंट कर चुका हूँ इससे ज़्यादा Hindi में कैसे बात करें हरा रंग, लाल रंग कहा नहीं होना चाहिए पस्चीमी नरित्या में अगर आपको ये बात समझ में आई पस्चीमी नरित्या क्या होता है? West or Southwest नरित्या कों? और पस्चीम के बीच में आने वाला पस्चीमी नरित्या जिसको हम West-South-West बोलते हैं, वहाँ पर ये रंग नहीं होने चाहिए और क्या नहीं होनी चाहिए टॉयलेट नहीं होनी चाहिए अगर टॉयलेट है तो इसका क्या उपाए करेंगे आईरन की स्ट्रिप या ब्लू और वाइट दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं वाइट प्रेफरेबल है चलो आप एक काम कीजिए वाइट के साथ में जाते हैं वाइट कलर की टेप इस टॉयलेट के चारों तरफ लगा देंगे अब कुछ लोग मेरे से बार बार हर वीडियो में पूछते हैं जो लोग नए हैं कि टेप कैसे लगाई जाती है मैं explain कर दूं supposedly कि ये आपकी दिवार है यहाँ पर टॉयलेट सीट बनी हुई है नीचे जमी पर चारों तरफ टेप लगाई जाती है उसका sample मैं अभी आपको screen पर दिखा भी दूंगा ये सारी important बात होगी किस से related education और learning से related एक सबसे important दिशा आप लोगों को मिली उसके बाद जो दूसरी दिशा की मैं बात करता हूं वो दिशा है North East आप मेरी हर वीडियो के अंदर प चाहिए फिर से लाल रंग अब जो लोग इसको हिंदी में बोलते हैं इसको बोलते हैं इशान इशान कोन बोलते हैं या उत्तर पुर्व दिशा भी इसको बोला जाता है लाल रंग रेड कलर नहीं होना चाहिए येलो कलर डार्क येलो कलर नहीं होना चाहिए यहाँ पर कोई भी clutter नहीं होना चाहिए kitchen नहीं होनी चाहिए और toilet नहीं होनी चाहिए इन सबी विशेशकर बातों में ध्यान रखो kitchen और toilet का कोई लाज नहीं है clutter आपको हटाना पड़ेगा यह सब colors आपको वहाँ से हटा कर क्या paint करवाना पड़ेगा off white first आने लगेंगे क्या सभी के number 90% चे उपर आने लगेंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला होने क्या वाला है उसको education मिलेगी important है education एक विक्ती जो अपने field के अंदर प्रयार्ट मातरा में knowledge रखता है जिसको पता है कि मुझे इस field के अंदर जाना है हो सकता है वो engineer या doctor ना बने लेकिन वो अच्छा वास्तू consultant बन सकता है लेकिन वो अच्छा actor बन सकता है लेकिन वो अच्छा artist बन सकता है इस बात की knowledge उसको दिलाईगी west-southwest और आपको उसके future की चिंता को छोड़ देना है क्योंकि वो बेकती वो बच्चा सही हो जाएगा यहाँ पर north east का एक और बहुत बड़ा रोली आता है कि जो parents है उनकी बहुत बड़ी गलती देखने को मिलती है अपना जो जिंदगी के अंदर वो नहीं कर पाए वो उसके उपर थोप देते हैं कि भई मैं तो कभी इंजिनेर नहीं बन पाया तू ही बन जा अरे तू ही नहीं बन पाया तरह बच्चा नहीं बन पाएगा कितनी बड़ी बात हो गई है important यह है कि यह कुछ अच्छा करे जीवन में उस पर pressure हटाओ वो जो करना चाता है उसको वो करवा के दो सिर्फ इन दिशाओं को balance कर लो और हाँ अगर आप भी कुछ बन चुके हैं तो भी यह possible है कि आपका बच्चा वो same ना बने घर में चार बच्चे हो सकते हैं एक पढ़ाई में अच्छा होगा लेकिन west-southwest या north ही सही होने से क्या होगा सब अपने-अपने fields में education होगे कुछ लोग बोलेंगे एक ही वास्तू एक बच्चा बहुत पढ़ता है दूसरा बिलकुल नहीं पढ़ता इस बात का सटीग आंसर यह है कि एक बच्चे को knowledge किसी और field की होगी दूसरे को कुसी दूसरे field की होगी मेरे ही घर का example हमारे west-southwest में toilet हुआ करते थी हम पढ़ाई में अच्छे नहीं रहे जिस दिन उस toilet को treat करवाया क्या आज से 7-8 साल पहले मेरी education बहुत बढ़ गई हमारे घर में रहने मेले और बच्चे जैसे हम उम्र का मेरा भाई उसकी education अपने field के अंदर बहुत ज़्यादा होती चली गई इसका मतलब यह थोड़ी है कि वो I.E.S. अफसर लगने लग जाएंगे it is more important कि वो करता क्या है और उसको मिलेगा क्या आप सभी लोग को यह बात समझ में आई होगी इसी के लिए मैं लेकर आ रहा हूँ एक course सिर्फ और सिर्फ बच्चों के लिए जो कि start होगा January में उसमें एक महीने के अंदर आठ classes आपके बच्चों को online दी जाएगी उसमें आपके बच्चे को यह सिखाया जाएगा कि अपना वीजन कैसे तैय करना है गोल सेटिंग कैसे करनी है काम कैसे रहना है कौन कौन से मंतरों का उच्चारन करना है meditation कैसे करना है बड़े वुजुर्गों की साहिता कैसे करनी है बड़ों के साथ में कैसे रखना है कैसी संगत सही है कि कैसी संगत सही नहीं है नशा क्यों नहीं करना है कैसे नशे से बचा जाए हर तरीके की चीज़ जो parents मुझे लिखके देंगे सबी चीज़ों के उपर मैं working करवाँगा सिर्फ 500 रुपीज monthly charges रहेंगे और फिर वो बच्चा जिस भी age group का होगा वो उस process को follow करता जाएगा और I bet, I guarantee कि अगले 2 साल के अंदर आपके बच्चे की उमर अगर वाक्य में देखने लाइक है teenage अगर वो है तो अगले 2 साल के अंदर आपका बच्चा वो कर दिखाएगा जो कोई और बच्चे नहीं कर पा रहे है उसका simple सा reason क्या है मैं behavior setting को सही कर रहा हूँ मैं उसको पढ़ा नहीं रहा मैं उसके behavior pattern को सही कर रहा हूँ मैं आपको एक subconscious की बात बताता हूँ एक बच्चे के mind में पहले 7 साल तक जितना भी आप amount डालते हो पूरे 70 साल वैसी चलते है scientifically proven है आप google करके देख सकते है पहले 7 साल उसके subconscious uncutious को बना रहे होते हैं अब अगर आपके घर के अंदर बहवार गलत है तो इसलिए मैं parents की class भी लूँगा हर महीने में दो बार कि आपको कैसे deal करना है आपको कैसे बच्चे के सामने जाना है इन सभी classes का वास्तू से कोई संबंध नहीं होगा यह behavior है इसमें Sanskrit भी आएगी इसमें Hindi भी आएगी थोड़ी थोड़ी जितनी मुझे आती है उसका इस्तमाल कैसे करना है कैसे sports में अच्छा करना है कैसे पढ़ाई में अच्छा करना है जो आपके skill sets है उसको कैसे improve करना है और भारतिय कल्चर को जिस भी धरम में हो उसको कैसे अपना कर चलना है और अलग-अलग experts में दुनिया के लेकर आऊँगा इखटे करने की कोशिश कर रहा हूँ जो आकर उन बच्चों को घ्यान भी देंगे कि उन्होंने success कैसे प्राप्त करी तो इसके registration 26th of November से open होगे form जो है वो अभी हम दाल देते हैं इस वीडियो की description में उस form को fill कीजिएगा हम call करके आपके registration after 26th of November लेने start कर देंगे इसके बाद आपको आगे भढ़ना होगा और आपके बास call आएंगी जनवरी से इसकी classes start है तो जितने भी लोग इसको enroll करना चाहते हैं वो form जरूर भर दीजिएगा उसके बाद में हम आगे जरूर भढ़ेंगे वापस आता हूँ मैं वीडियो के उपर इसके बाद हमने क्या देखा कि एक बच्चा हमने उसकी learning के उपर focus करा दिया उसके बाद क्या focus कराना है उसकी skills पर अगर उसकी learning अच्छी हो जाएगी तो उसकी skills के उपर हम बात करते है skill क्या होती है अब कुछ लोग बोलेंगे learning ही अच्छी होगी तो skill का क्या relation होगा? Skill gaming की भी हो सकती है, video detail में है, अराम से सीखने की कोशिश करना, skill sports की भी हो सकती है, skill पढ़ने की भी हो सकती है, education and learning की भी हो सकती है, किसी भी skill को, यह आपको पहचानना है, कि आपके बच्चे की skill क्या है, उससे related दिशा, skill से related दिशा कौन सी होती है, south west, इस south west दिशा के अंदर क्या करना है, पहले anti elements अटाने हैं, anti elements क्या होते हैं भला, toilet फिर से, green color, red color, black color, यह सब यहां से हटा देना है, तो उसकी skills अच्छी होंगी, और जो भी बच्चा skill set उसका अच्छा है, उस skill की कोई भी चीज लाके, जैसे guitar लाके रख दिया, guitar किसके लिए चलेगा, जो बच्चा guitar बचाने के काबिल हो, या उसको शौक हो, ऐसा नहीं है कि मा बजाती है, तो बच्चा भी बजाने लगेगा, जिसका जैसा शौक, वैसे ही चीज़ें आपको लाकर, as a remedy, southwest के अंदर करनी है, उसकी skill set अच्छी होने लगेगी, अगर ये बच्चा mathematics में अच्छा है, तो mathematics के जो instruments हैं, मैं किताबों की बात नहीं कर रहा, mathematics के जो instruments आते हैं, जैसे abakas आता है, मुझे इतना ही पता है, और भी जितने ऐसे instrument आते हों, जो उसको और अच्छा कर सकते हों, वो लाकर, southwest के अंदर रख देने हैं, हमने दो बात ने सीखी, उसके बाद हम बात करते हैं, proper training और education के लिए, फिर से बात आती है, west, southwest की, जो कि मैंने आपको बता दी है, और vision, एक बच्चे का vision जो है, वो set होता है, west direction से, vision क्या है, जिन्दगी के अंदर क्या करना है, इस बात की पकड़ होना, anti elements आप लोगों को मैं बता चुका हूँ, toilet ना हो, green color ना हो, red color ना हो, और इसके अंदर अगर toilet है, तो white color की tape, से इसका treatment कर दें, कोई toad food नहीं करनी है घर के अंदर, सिर्फ इसका treatment कर देना है, अब हमने इसको treat भी कर दिया, vision को अच्छा करना है, एक बात या रखना है, घर में दो से ज़्यादा remedies मत करना, और एक बार एक ही बच्चे के लिए remedy करना, जब वो सूध हो जाए, वो result आजा है, तब आगे बढ़ने की कोशिश करना, vision के लिए क्या करना है, एक ऐसा vision की remedy में आपको बताने जा रहा हूँ, जो आप लगा सकते हैं, जो भी vision आपके बच्चे का है, वो आपको वहाँ पर लगवा देना है, स्किल सेट के लिए अलग, स्किल सेट क्या है, मुझे गिटार बजाना आता है, साउथ वेस्ट में, गिटार सीखने से related knowledge को, साउथ वेस्ट में, और फाइनली, जो भी चीजें उसका vision है, जैसे वो गिटारिस्ट बनना चाहता है, वो फलाने फलाने के साथ में काम करना चाहता है, वो बॉलिवुड में काम करना चाहता है, वो हॉलिवुड में, उस vision से related documents, या वैसी images को कहां लगाना है, वेस्ट में, ये तीनों धिशाओं का major role है, जो आपके बच्चे को काम्याब इंसान बनाएगा, अब आगे भड़ते हैं कि कैसे आपका बच्चा खुश रहे, या आपका बच्चा depression के अंदर ना आए, इन दोनों बातों के उपर हम बात करते हैं, number one वो depression में ना आए, number two वो खुश रहे, वो happy रहे, depression की next direction होती है, west of northwest, west northwest दिशा कहां पर आती है, सबसे पहले मैं आप लोगों को यह बता दू, west northwest दिशा आती है, northwest और west के बीच में, west मतलब पस्चिम, northwest मतलब उत्तर पस्चिम, इन दोनों के बीच में आती है, west northwest, कहां पर आएगी, मान लिजी यह आपका घर है, यहां आपका north है, तो यहां पर आएगा लगबख north west, तो यहां कहीं आपका west north west आएगा, ग्रेड़ मैप हमेशा फॉलो करना है, ग्रेड़ मैप के बिना आपको कोई काम नहीं करना, यह west northwest दिशा में आपका बच्चा ना तो बैठे, ना वो पढ़ाई करे, यहां पर अगर toilet है, तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, यहां पर blue, white, yellow color चल सकता है, off white color बहुत अच्छा रहता है, जिंदगी के अंदर या घर के अंदर, एक बच्चा 5-10 मिनिट अगर बैठ की यहां पर meditation करता है, तो बहुत अच्छा है, rest किसी भी काम के लिए, direction बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, तो इसका विशेश कर ध्यान रखे, नहीं तो वो depression के अंदर आ जाएगा, और last बात में करने वाला हूँ, संगती की, संगती कैसी हो, कैसी आप रख सकते हो, संगती कैसी रख नहीं है बच्चे की, वो अच्छी हो या ना हो, खुश कैसे रहेगा, जब वो depression में नहीं होगा, तो वो खुश रहेगा, automatically, जो बच्चे की खिलोने हैं, वो east-north-east में जाकर रखतो, तो वो खुश रहेगा, अच्छा रहेगा, अब हम बात करते हैं, संगती की, उसके बाद में बात करेंगे, confidence की, उसके बाद में, कुछ ऐसी remedies में, आप लोगों को देने वाला हूँ, जो remedies सदा बाहर remedies हैं, वो बच्चे के जिवन में होनी ही चाहिए, जैसे की उसका phone, mobile phone कहां रखें, कि उसका addiction चूट जाए, यह अपन लास्ट में बात करेंगे, तो सबसे पहले मैंने क्या बात करी, संगती की, संगती कौन से दिशा से आती है, east direction से आती है, कौन से direction से आएगी, east से, east direction आप सभी लोगों को पता ही है, इसमें फिर से toilet ना हूँ, गलत कदर ना हूँ, इस बात का विशेश कर ध्यान रहें, और जिस भी तरीके के circle आप चाहते हो, जहां पर बच्चे की friendship हो, उन बच्चों की photograph के साथ, अपने बच्चे की कोलेज बनवाएं, और east के अंदर रग दें, तो बच्चे की संगती है, वो अच्छी होने लग जाएगी, उन बच्चों के साथ में रहने लगेगा, confidence की दिशा कौन सी है, confidence की दिशा है, south, south, east, दक्षनी, दक्षनी पुर्व, south और south east, दक्षन और आगने को उनके बीच में आती है, south, south east, यहाँ पर घी रखने से, घी रखने से, बच्चे का आत्मबल भढ़ने लगेगा, confidence भढ़ने लगेगा, यह बच्चे की फोटो भी आप वहाँ पर लगा सकते हो, इससे भी बच्चे का आत्मबल भढ़ने लगेगा, यह सारी रेमेडीज आपको करनी है, उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ, last, final, जिसके लिए आप शायद वेड भी कर रहे थे, रामबान उपाए हर वीडियो की तरीके से, और साथी साथ में, फोन कहां पर रखें, कैसे रखें, नमबर वन, एक बात हमेशा ध्यान रखें, कि फोन के अंदर कोई ना कोई, educational application ज़रूर हो, या YouTube पर ऐसी searches कर लें, जिसमें educational information ज़रूर आती हो, इस बात का हमेशा ध्यान रखें, नमबर टू, फोन का जो wallpaper है, उसमें books को, या कोई बच्चा जो books पढ़ रहा हो, वो लगा दें, ये सबसे ज़्यादा काम आने वाली remedy है, books को आप wallpaper लगा दें, आपका बच्चा पढ़ने लगेगा, नमबर टू, अब इस फोन को blue color के mat में, blue cover में, या blue cover करके, रात को charge पे लगाना है, blue cover करके, रात को charge पे लगाना है, और रखना है पस्चिम दिशा में, अगर आपके बच्चा जगह है, west में, या west southwest में, इस से आपका बच्चा पढ़ने भी लगेगा, और उसका addiction भी छूटने लगेगा, धिरे धिरे उसको phone से दूर आने लगेगा, अब जिनका बच्चा, पढ़ाई की जगह पे टीवी जादा देखता है, उसको भी यह उपाए करना है, टीवी पे भी आजकल wallpaper लगने लगेए, उन wallpapers का इस्तिमाल करो, जो मैंने आपको भी बताए, और टीवी के अंदर भी educational pack लगा दो, और last but not the least, west southwest के अंदर, photograph, photo frame लगा दो, जिसमें books रखी हो, या library की कोई photograph लगा दो, या books के spine की photograph, west southwest में लगा दो, ये सारे उपाए करने से आपके बच्चा बहुत अच्छा हो जाएगा, इन उपाएं को भी कर लो, और साथ ही साथ में जनवरी से मैं start कर रहा हूँ, lifetime coaching चलेगी उन बच्चों की, हमेशा, जब तक आपका बच्चा खुश है, जब तक आप लोग खुश हो, तब तक वो coaching चलेगी, और एक साल के अंदर, I will bet, कि आपके बच्चे को बहुत अच्छे परिणाम मिल जाएगे, आपका बच्चा बहुत आगे निकल जाएगा, personal मैं guide करूँगा, और मैं ये भी कोशिश करूँगा, कि किस तरीके से मैं उनसे offline भी मुलाकात करूँ, और उनका mark दर्शन करने की ज़रूर कोशिश करूँ, मैं ये वादा तो नहीं कर पाऊँगा, कि वो education में, as in numbers में बहुत अच्छा करेंगे, मैं ये वादा जरूर कर सकता हूँ, कि वो life में बहुत अच्छा जरूर करेंगे, thank you very much, stay blessed, stay tuned.